हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी अपने फोन पे में UPI PIN को भूल गए हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि फोन पे में हम UPI PIN को कैसे रीसेट कर सकते हैं? तो फिर यह वीडियो देखते रहिए हेलो, नमस्ते, मेरा नाम है सनोज, तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हम अपने फोन पे सबसे पहले आप अपने फोन पे अकाउंट पे आजाएए, यहाँ पे हम होम पेज पे हैं, तो यहाँ पे UPI PIN को रीसेट करने के लिए नीचे माई मनी पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे ऊपर bank accounts पे click करेंगे और अब यहाँ पे आपका bank account आ जाएगा जो भी आपने bank account add किया होगा तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे आपको दो option मिलते हैं यहाँ पे नीचे है change him upi pin या फिर नीचे बगल में है reset him upi pin हमें reset करना है उस पे हम click करेंगे और click करते ही यहाँ पे आपके सामने इस तरह से एक screen आएगा यहाँ पे आपको David card के details पूछे जाएगे अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आपका जो card है जो ATM card है उसके last का 6 digit डालना है जो 16 अंक का number होता है उसका last का 6 digit और नीचे जो है valid जो month और year होता है वो आपको डालना है चलिए यह सारे details जो है हम यहाँ पे डाल देते हैं अब यहाँ पे हमने सारे details डाल दिये हैं और अब इधर continue पे click करेंगे और जैसे ही आप click करेंगे आपके जो register phone number है उस पे एक OTP जाएगा और यह अपने आप से उपर में verify हो जाएगा और सही का tick लगा आ जाएगा अब यहाँ पे नीचे जो है set UPI pin बोल लहा है हमें यहाँ पे एक नया अपना UPI pin बनाना है चलिए नीचे जो है हम एक नया UPI pin डाल देते हैं तो अब यहाँ पे हमने UPI pin डाल दिया राइट के tick पे क्लिक करते हैं और फिर से हमें जो है confirm करने के लिए बोलेगा हमें वापीस से डालना है और फिर इसे जो है नीचे सही के tick पे क्लिक करके इसे save कर देना है अब यह saving हो रहा है अब आप देख सकते हैं नीचे भीम UPI pin successfully set तो अब यहाँ पे हमारा जो UPI pin है वो अब successfully reset हो गया है और अब इस pin के सहायता से हम कोई भी transaction कर सकते हैं और अपना balance inquiry कर सकते हैं तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि कितने आसानी से जो है हमने phone pay का UPI pin reset कर लिया है phone pay से related और भी अगर आप video देखना चाहते हैं कि bank account हम कैसे add कर सकते हैं और भी इस से related video देखना चाहते हैं तो description में link है वहाँ से आप देख सकते हैं या फिर i button में link डाल दोगा वहाँ से आप देख सकते हैं इस video में बस इतना ही